नमस्कार, LEARNING MANTRA के अभ्यास सीरीज में आपका स्वागत है। राजनीति विज्ञान अभ्यास के अंतर्गत हमारा यह सातवां वीडियो है। आज का हमारा पहला सवाल है, भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे? सही जवाब आपका होगा विकल्प संख्या ए, वी वी गिरी। आपको बता दें कि 1969 के चुनाव में पहली बार कांग्रेस द्वारा समर्थित प्रत्याशी संजीव रेड्डी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा समर्थित उम्मीदवार वीवी गिरी से हार गए थे। क्वेश्चन नंबर 52, निम्नांकित में से कौन भारत का प्रधानमंत्री नियुक्त किए जाते समय राज्यसभा का सदस्य था? सही जवाब होगा C, Indira Gandhi. Question number 53 में है, निम्नलिखित में से किसने उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में कार्य नहीं किया है? तो सही जवाब होगा श्री ब्रह्मानंद रेड्डी। आपको बता दें, विश्वनाथ प्रसाद दास 1962 में, वी गोपाला रेड्डी 1967 में, जबकि एम चन्ना रेड्डी ने 1974 में उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में कार्यभार ग्रहण किया था। श्री ब्रह्म रेड्डी ने उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में काम नहीं किया है। क्वेश्चन नंबर 54, भारत में किसी राज्य कानून की संवैधानिक वैधता को चुनौती दी जा सकती है कहां पर? तो उसका सही जवाब होगा उच्चतम और उच्च न्यायालय दोनों ही जगहों पर, तो विकल्प संख्या सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 55 में है, भारतीय संविधान के निम्न संशोधनों में से किसने ग्राम पंचायतों में महिला आरक्षण का प्रावधान किया है? सही जवाब होगा बी, तिहत्तरवां संविधान संशोधन। क्वेश्चन नंबर 56 में है, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से अधिक भी है और कम भी, वह ब्रिटिश प्रधानमंत्री से भी अधिक भी है और कम भी। यह टिप्पणी किसने किया था? सही जवाब आपका होगा सी, हेराल्ड लास्की ने, विकल्प संख्या सी। आपको बता दें, हेराल्ड लास्की ने अपनी पुस्तक द अमेरिकन प्रेसिडेंट में संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति पद पर विचार व्यक्त करते हुए लिखा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रपति एक सम्राट से कम और अधिक है, वह एक प्रधानमंत्री से भी कम और अधिक है। उसके पद का जितनी ही सावधानी से अध्ययन किया जाए उतनी ही उसकी अनुपमता का बोध होता है।
क्वेश्चन नंबर 57, निम्नलिखित में से बजट का सही अर्थ कौन सा है? तो इसमें सही जवाब आपका होगा विकल्प संख्या सी, अनुमन्य व्यय और राजस्व रोपण के साधन और तरीके। आपको बता दें, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण अर्थात बजट का प्रावधान है। प्रत्येक वित्तीय वर्ष के प्रारंभ में राष्ट्रपति वित्तीय वर्ष के संबंध में संसद के दोनों सदनों के समक्ष भारत सरकार की उस वर्ष के लिए प्राकलित प्राप्तियों एवं व्यय का विवरण रखवाता है। क्वेश्चन नंबर 58, सभी राजनीतिक सिद्धांत राज्य को एक बुराई मानते हैं, परंतु इनमें एक अपवाद है, कौन? तो सही जवाब होगा आपका सी, आदर्शवाद या प्रत्ययवाद। आपको बता दें, अराजकतावादियों के अनुसार राज्य एक अनावश्यक बुराई है और इसे समाप्त कर देना चाहिए। उदारवादी राज्य को एक आवश्यक बुराई मानते हैं, मार्क्सवादी राज्य को शोषण का यंत्र मानते हैं और अंततोगत्वा इसे समाप्त करने की सिफारिश करते हैं। आदर्शवादियों का मानना है कि मनुष्य का सर्वोत्तम विकास राज्य में रहकर ही किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 59, नौकरशाही संसदात्मक प्रजातंत्र का मूल्य है, यह कथन किसका है? सही जवाब होगा सी, हर्बर्ट मॉरिसन। आपको बताते चलें, हर्बर्ट मॉरिसन ने कहा है नौकरशाही संसदात्मक प्रजातंत्र का मूल्य है। रैमजे म्योर का प्रसिद्ध कथन है कि मंत्रिमंडलीय उत्तरदायित्व की आड़ में नौकरशाही फलती फूलती है। क्वेश्चन नंबर 60, यह किसका मत है कि अभिजन की बहुलता से शासन समझौते का व्यवसाय बन जाता है? तो सही जवाब होगा आपका बी, रेमंड एरो। आपको बताते चलें कि रेमंड एरो ने अपनी चर्चित कृति social structure and the ruling class में यह तर्क दिया है कि उदार लोकतंत्र में विशिष्ट वर्ग की बहुलता तथा शासन में नियंत्रण एवं संतुलन की ऐसी व्यवस्था पाई जाती है जिससे यहाँ असीम सत्ता का प्रयोग संभव नहीं होता। उदार लोकतंत्र में संपूर्ण शासन लोगों के सुलह समझौते के आधार पर चलता है। क्वेश्चन नंबर 61, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपको सिद्धांत और विचारकों के साथ सुमेल करना है। इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? सही जवाब आपका होगा बी, शक्ति अभिजन परेटो।
आपको बताते चलें, शक्ति अभिजन the power elite C Wright Mills की रचना है। परेटो की प्रसिद्ध रचना है द माइंड एंड सोसाइटी। तो यहाँ पर आप दो पुस्तकों के नाम ध्यान रख सकते हैं, the power elite C Wright Mills की है और परेटो की है the mind and society. Question number 62, तीन विचारधाराओं यथार्थवाद, तर्क बुद्धिवाद तथा क्रांतिवाद के संयोजन के रूप में अंतर्राष्ट्रीय समाज सिद्धांत का प्रवर्तन किसने किया है? सही जवाब होगा आपका ए मार्टिन वाइट। आपको बताते चलें, तीन विचारधाराओं यथार्थवाद, तर्क बुद्धिवाद तथा क्रांतिवाद के संयोजन के रूप में अंतर्राष्ट्रीय समाज सिद्धांत का प्रवर्तन मार्टिन वाइट ने किया था। क्वेश्चन नंबर 63, निम्नलिखित में से कौन-कौन से सिद्धांत मार्गेनथाउ द्वारा प्रतिपादित यथार्थवादी सिद्धांतों के अंतर्गत आते हैं? यहाँ पर आपको चार सिद्धांत दिए गए हैं यथार्थवादी सिद्धांतों के अंतर्गत आने वाले। आपको इन कथनों के आधार पर कूट की सहायता से अपने सही आंसर देना है। तो यहाँ पर आप कथन को पढ़ें और फिर कूट की सहायता से अपना सही आंसर देंगे तो आपका सही आंसर होगा बी वन, टू और फोर। आपको बताते चलें कि मार्गेनथाउ द्वारा प्रतिपादित यथार्थवादी सिद्धांत के अंतर्गत किन-किन बातों को शामिल किया गया है। नंबर एक, मानवीय स्वभाव के वस्तुनिष्ठ कानूनों पर आधारित सिद्धांत। नंबर दो, राष्ट्रीय शक्ति के रूप में परिभाषित राष्ट्रीय हित। नंबर तीन, हित सदैव परिवर्तनीय है। नंबर चार, अमूर्त नैतिक नियम राजनीति पर लागू नहीं किए जा सकते। नंबर पाँच, एक राष्ट्र की नैतिक आकांक्षा तथा सार्वभौमिक मूल्य में अंतर होता है। और छठवां और आखिरी है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की स्वायत्तता। Question number 64, two concepts of liberty का लेखक कौन है? सही जवाब होगा बी ईसा बर्लिन। आपको बता दें, ईसा बर्लिन ने अपनी चर्चित कृति टू कॉन्सेप्ट्स ऑफ लिबर्टी, स्वतंत्रता की दो संकल्पनाएं, जिसको 1958 में प्रकाशित किया गया। इसमें उन्होंने बताया था कि राज्य केवल व्यक्ति की नकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा कर सकता है, सकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा करना राज्य के कार्यक्षेत्र में नहीं आता। क्वेश्चन नंबर 63, अलिखित संविधान उसे कहते हैं जो पूर्णतः लिखित हो, सॉरी पूर्णतः अलिखित हो, अंशतः लिखित हो, परंपराओं पर निर्भर हो, इतिहास की देन हो। सही जवाब आपका होगा बी, अंशतः लिखित हो। क्वेश्चन नंबर 66, निवेश निर्गम सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका सही जवाब होगा C, David Easton. Question number 67, राजनीतिक शक्ति के लिए संघर्ष है, यह कथन किसका है? तो सही जवाब आपका होगा ए, मार्गेनथाउ। क्वेश्चन नंबर 68 में है, विधि के शासन का सिद्धांत किसने दिया था? तो विधि के शासन का सिद्धांत दिया है ए वी डाइसी ने। विकल्प संख्या ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर 69, निम्नलिखित में से कौन आर्थिक उदारवाद से संबंधित नहीं है? तो आर्थिक उदारवाद से समाजवाद संबंधित नहीं है। विकल्प यहाँ पर आपका बी सही होगा। आपको बताते चलें कि नव उदारवाद के समर्थक स्वेच्छा से प्रेरित व्यवस्था को उत्तर व्यवस्था मानते हैं। उनका विचार है कि मुक्त बाजार यानी कि फ्री मार्केट ऐसी व्यवस्था को बढ़ावा देता है जहां सब लोग स्वेच्छा से प्रेरित होते हैं। समकालीन विश्व में नव उदारवाद की प्रेरणा से तीन नीतियों को अपनाया जा रहा है जो एक दूसरे के साथ निकटता से जुड़ी हैं: उदारवाद, निजीकरण और भूमंडलीकरण। उदारीकरण वह नीति या कार्रवाई है जिसके अंतर्गत आर्थिक गतिविधि की कार्यकुशलता यानी इफिशियंसी और उससे मिलने वाले लाभ यानी प्रॉफिट के अधिकतम वृद्धि के लिए उस पर से सरकारी प्रतिबंध यानी रेस्ट्रिक्शंस और नियंत्रण यानी कंट्रोल हटा दिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 70, निम्नलिखित में से किस एक का मार्क्सवाद विरोधी है? सही जवाब आपका होगा बी, राष्ट्रवाद। क्वेश्चन नंबर 71, नव वामपंथवाद किस दर्शन पर आधारित है? तो सही जवाब आपका होगा बी, मार्क्सवाद। आपको बता दें नव वामपंथ का ज्ञान हमें पेंटमन, मैकफर्सन और प्लमनाज की रचनाओं से मिलता है। इसकी विशेषता हेल्ड के अनुसार भागीदारी प्रजातंत्र है। पेटमन का विचार है कि यौन, वर्ग और जाति की असफलता के दायरे में व्यक्ति न तो स्वतंत्र हो सकता है और न ही समान। नव वामपंथ के विचारकों ने उदारवादी और मार्क्सवादी परंपराओं से प्रेरणा लेते हुए उन्हें जोड़ा है। क्वेश्चन नंबर 72, गांधी और मार्क्स के संबंध में कौन सी उक्ति सही नहीं है? तो इस कथनों को आप ध्यान से पढ़ें और फिर आपका सही जवाब होगा विकल्प संख्या सी, दोनों वर्ग संघर्ष का समर्थन करते हैं। आपको बता दें, गांधीवाद और साम्यवाद या मार्क्सवाद में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भेद पद्धति का है। साम्यवाद अपने वांछित लक्ष्य की प्राप्ति के लिए हिंसा के प्रयोग को नितांत आवश्यक मानता है। इसके विपरीत गांधीवाद का न केवल प्रथम बल्कि अंतिम आधार भी अहिंसा ही है। क्वेश्चन नंबर 73, अलगाववाद का सिद्धांत इनमें से किसका भाग है? तो अलगाववाद का जो संबंध है वो मार्क्सवाद से है, विकल्प ए। क्वेश्चन नंबर 74, मार्क्स के अनुसार ऐतिहासिक परिवर्तन होते हैं। मार्क्स के अनुसार ऐतिहासिक परिवर्तन कैसे होते हैं? तो सही जवाब आपका होगा सी, द्वंद्वात्मक नियमों से। क्वेश्चन नंबर 75 में है, निम्नलिखित में से कौन बहुलवादी नहीं है? तो सही जवाब आपका होगा डी, जेरेमी बेंथम। आपको बता दें, 19वीं शताब्दी के अंतिम चतुर्थांश में एक जर्मन समाजशास्त्री ओट्टो वी गियर के और एक अंग्रेज इतिहासकार एफ डब्ल्यू मेटलैंड को राजनीतिक बहुलवाद के सिद्धांत का जन्मदाता माना जाता है। बहुलवाद के अन्य विचारकों में J N Figes, Hugo Craib, Lindsay, Barker, Cole और लास्की इत्यादि आते हैं। क्वेश्चन नंबर 77, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसमें आपको एक तरफ संप्रभुता के अलग-अलग प्रकार दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनसे संबंधित विचारकों के नाम। तो यहाँ पर आपको सही जवाब होगा सी, विधिक संप्रभुता ऑस्टिन। क्वेश्चन नंबर 78, सीमित एवं उत्तरदायी सरकार का सिद्धांत किसने दिया है? तो इसका सही जवाब होगा सी, लॉक ने। क्वेश्चन नंबर 79 में है, इनमें से कौन सा चिंतक प्रजातंत्र का समर्थक नहीं है? तो प्रजातंत्र का समर्थक प्लेटो नहीं है, सही जवाब होगा ए। क्वेश्चन नंबर 80 में है, प्रजातंत्र के बाजार या प्रतिस्पर्धात्मक सिद्धांत की वकालत किसने किया है? सही जवाब होगा मैक्स वेबर ने। क्वेश्चन नंबर 81 में है, इनमें से किस देश में दबाव समूह कम प्रभावी है? सही जवाब होगा बी, चाइना में। क्वेश्चन नंबर 82, न्याय पंचायत से अपेक्षा की जाती है कि वे क्या काम करेंगे? तो सही जवाब आपका होगा डी, छोटे दीवानी मुकदमे एवं अपराधों की सुनवाई।
क्वेश्चन नंबर 83, किस राज्य के राज्यपाल को जिला परिषदों द्वारा प्रदत्त खानों के लाइसेंस प्राप्त राजस्व की राशि निर्धारित करने का अधिकार है? सही जवाब आपका होगा बी, असम में। व्याख्या के तौर पर आप देख सकते हैं, छठवीं अनुसूची असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के राजनीतिक क्षेत्रों के प्रशासन को लागू होती है। अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों का उल्लेख पैरा संख्या 20 में है। प्रत्येक जनजाति क्षेत्र को स्वायत्त जिले के रूप में प्रकाशित किया जा सकता है। ये जिले राज्य की कार्यपालिका के अधीन होते हैं, लेकिन उनमें जिला परिषदें और प्रादेशिक परिषदें बनाई जाती हैं जो कुछ विधायी और न्यायिक कृत्य करती हैं। क्वेश्चन नंबर 84 में है, क्षेत्रीय परिषदों का विचार किसने दिया था? तो क्षेत्रीय परिषदों का विचार दिया है A Jawaharlal Nehru. Question number 85 में है, 1952 में प्रारंभ सामुदायिक विकास कार्यक्रम को तकनीकी सहायता प्राप्त हुई थी किस देश के साथ? तो सही जवाब आपका होगा बी, संयुक्त राज्य अमेरिका से। क्वेश्चन नंबर 86 में है, पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित तिहत्तरवें संविधान संशोधन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें आप चारों कथन देखें, सही जवाब आपका होगा ए, पंचायत व्यवस्था के हर स्तर से विधानसभा, विधान परिषद एवं संसद सदस्यों को अलग रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 87 में है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के निर्णय बंधनकारी शक्ति हैं। तो यहाँ पर सही जवाब आपका होगा डी, उन सब देशों के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की संविधि के भाग हैं। क्वेश्चन नंबर 88 में है, निम्नांकित में से कौन यथार्थवादी संप्रदाय के साथ संबंधित नहीं है? सही जवाब होगा डी, एल्डो हक्सले, विकल्प संख्या डी। क्वेश्चन नंबर 89 में है, सूची एक और <coughs> दो को एक साथ सुमेलित करना है। तो सुमेलित करने के बाद आपका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा विकल्प संख्या, सही जवाब होगा विकल्प संख्या A four three two one. Question number ninety में है, सूची एक और दो के साथ सुमेलित करना है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या A four three two one. Question number ninety one में है, सरकार का व्यवस्थित वर्गीकरण सबसे पहले किया गया था किसके द्वारा? सही जवाब है बी, अरस्तु के द्वारा। आपको बताएँ, सबसे पहले अरस्तु ने अपनी पुस्तक पॉलिटिक्स में सरकारों का व्यवस्थित विवरण दिया था। क्वेश्चन नंबर 92 में है, मार्क्स के अनुसार वर्गहीन समाज से अभिप्राय क्या है? तो वर्गहीन समाज से अभिप्राय होता है एक समाज जिसमें एकमात्र सर्वहारा वर्ग हो। विकल्प सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 93, रूसो की सामान्य इच्छा से अभिप्राय क्या है? तो रूसो की सामान्य इच्छा से जो अभिप्राय है वो है लोगों का सामाजिक कल्याण करना। विकल्प संख्या यहाँ पर आपका सही होगा डी। क्वेश्चन नंबर 94, कुलीन तंत्र उस व्यवस्था को कहते हैं जिसमें किस बात की व्यवस्था होती है? तो कुलीन तंत्र में भद्र पुरुष वर्ग का बोलबाला होता है। आपको बताते चलें, कुलीन तंत्र शासन का वह प्रकार है जिसमें शासन व्यवस्था का संचालन कई लोग जो धन, ज्ञान, कुल, वंश या शक्ति के मामले में दूसरे से विशिष्ट होते हैं। अरस्तु ने अपने शासन वर्गीकरण में राजतंत्र के बाद कुलीन तंत्र को सर्वश्रेष्ठ कहा था। भारत में भी प्राचीन काल में लिच्छवी गणराज्य में कुलीन जनों का ही शासन था जो अपने अपने क्षेत्र के विशिष्ट प्रतिनिधि होते थे। क्वेश्चन नंबर 95, जिस विद्वान ने एकल संक्रमणीय सम प्रणाली का सर्वप्रथम प्रतिपादन किया वह कौन था? सही जवाब होगा C Thomas Hare. Question number 96, निम्नलिखित में से कौन सा कथन हॉब्स पर लागू नहीं होता है? सही जवाब आपका होगा सी, लोग अपना शासक नियुक्त कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 97, संवैधानिक सरकार की अवधारणा सबसे पहले दी गई थी किसके द्वारा? सही जवाब होगा बी, अरस्तु के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 98 में है, विधि के शासन का सिद्धांत किसने दिया था? तो विधि के शासन का सिद्धांत दिया था ए वी डाइसी ने, विकल्प संख्या ए। क्वेश्चन नंबर 99, न्यासिता सिद्धांत से क्या तात्पर्य है? तो न्यासिता सिद्धांत से तात्पर्य है धन को समाज की धरोहर समझना, विकल्प संख्या डी। गांधी ने न्यासिता के सिद्धांत के तहत निजी संपत्ति पर अपने विचार व्यक्त किए थे। संपत्ति व्यक्ति की आकांक्षाएं पूरी करने के लिए आवश्यक है, पर अपनी ज़रूरत से ज़्यादा संपत्ति समाज की धरोहर होती है। इसे समाज की तरफ रखना चाहिए और सामाजिक कल्याण में खर्च करना चाहिए। गांधी जी ने यह विचार भारतीय वेदों से लिए, जिसमें धन के प्रति आसक्ति का निषेध है। यूनानी दार्शनिक अरस्तु भी संपत्ति के निजी स्वामित्व और सार्वजनिक उपभोग का समर्थन किया है।
प्रश्न संख्या 100, निम्नलिखित में से किसने दलविहीन प्रजातंत्र का विचार दिया था? सही जवाब आपका होगा सी, जयप्रकाश नारायण ने। क्वेश्चन नंबर 101, हॉब्स को व्यक्तिवादी कहा गया है क्योंकि, तो हॉब्स को व्यक्तिवादी कहे जाने के पीछे क्या कारण है? सही जवाब आपका होगा डी, उसका संपूर्ण दर्शन राज्य में व्यक्ति की सुरक्षा पर केंद्रित है। क्वेश्चन नंबर 102, रूसो के अनुसार प्राकृतिक अवस्था समाप्त हो गई क्योंकि, सही जवाब होगा डी, असमानता ने संपत्ति की संस्था को जन्म दिया। क्वेश्चन नंबर 103, कार्ल मार्क्स के अनुसार राज्य क्या है? तो कार्ल मार्क्स के अनुसार राज्य गरीबों के शोषण का अस्थायी अभिकरण है। क्वेश्चन नंबर 104, निम्नलिखित में से कौन सा एक उदारवादी विचारक है? इसमें से आपको उदारवादी विचारक देखना है। सही जवाब होगा आपका ए, जे एस मिल। आपको बता दें जे एस मिल तो उदारवादी हैं, लेकिन जॉर्ज सोरेल श्रमिक संघवादी हैं, थॉमस मूर काल्पनिक समाजवादी हैं और ए आर ओरेज बहुलवादी विचारक हैं। क्वेश्चन नंबर 105 में है ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स, इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो सही जवाब आपका होगा B H Laski. Question number 106, H G Sorel क्या थे? तो एच जी सोरेल के बारे में हमने आपको अभी बताया, तो श्रमिक समाजवादी थे। विकल्प आपका बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 107, राज्य के विरुद्ध कुछ भी नहीं, राज्य से परे कुछ भी नहीं, सब कुछ राज्य के अंदर ही होना चाहिए, यह राजनीतिक दर्शन किसका है? सही जवाब आपका हो जाएगा सी, मुसोलिनी का। क्वेश्चन नंबर 108 में दो सूची दी गई है, यहाँ पर आपको मैच करवाना है और मैच करवाने के बाद आपको सही जवाब देना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 108 में विकल्प संख्या सी। क्वेश्चन नंबर 109, panel on United Nations peace operation का गठन तब सेक्रेटरी जनरल कोफी अन्नान द्वारा किया गया था, इसकी रिपोर्ट का नाम क्या था? सही जवाब आपका होगा C, Brahmani report. Question number 110, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत पाकिस्तान का विवाद नहीं है?
तो इसका सही जवाब होगा विकल्प संख्या डी, दाहाग्राम विवाद। आपको बताएं कि भारत पाकिस्तान के बीच निम्नलिखित मुद्दों पर विचार या विवाद है: सियाचिन विवाद, सर क्रिक विवाद और क्रॉस बॉर्डर आतंकवाद। दाहाग्राम विवाद भारत और बांग्लादेश के बीच में विवादित एक मुद्दा है। क्वेश्चन नंबर 111, किसके प्रभावकारी वित्तीय नियंत्रण के लिए रूल ऑफ लैप्स आवश्यक है? सही जवाब बी होगा संसद। संसद की स्वीकृति के बिना कार्यपालिका न कोई कर लगा सकती है, न ही किसी कर की उगाही कर सकती है, न ही किसी प्रकार का व्यय कर सकती है। इसलिए बजट की स्वीकृति के लिए संसद के सक्षम समक्ष रखा जाता है। संसद विभिन्न समितियों के माध्यम से सरकार के खर्चों की भी जांच करती है और उस पर नियंत्रण रखती है। अगला क्वेश्चन 112, भारत के सरकारी मंत्रालयों में डेस्क ऑफिसर सिस्टम के निम्नलिखित लाभ क्या थे? तो इसमें आपको सही जवाब कूट की सहायता से देना है। सही जवाब आपका हो जाएगा सी, 1, 3 और 4। क्वेश्चन नंबर 113, केंद्र और राज्य के बीच भारत में लोक सेवा आयोग संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत बनाए जाते हैं? तो सही जवाब आपका होगा विकल्प संख्या बी, अनुच्छेद 315। क्वेश्चन नंबर 114 में आपको दो सूचियों को मैच करना है। मैच करने के बाद <coughs> आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या बी, यानी कि 4 3 2 1। क्वेश्चन नंबर 115, निम्नलिखित में से किसने भारतीय समाज को राजनीतिक दृष्टि से अराजनीतिक समाज बताया है? सही जवाब आपका होगा ए, रजनी कोठारी। रजनी कोठारी ने भारतीय समाज को राजनीतिक दृष्टि से अराजनीतिक समाज बताया है। क्वेश्चन नंबर 116 में लोक प्रशासन के विकास में उत्तर 1970 का चरण, उत्तर 1970 का चरण निम्नलिखित में से किससे अभिलक्षित है? तो यहाँ पर सही जवाब आपका होगा डी, मूल्य अभिविन्यास। आपको बताते चलें कि लोक प्रशासन के विकास में उत्तर 1970 का चरण नवीन लोक प्रशासन का चरण है। नवीन लोक प्रशासन लोक प्रशासन की मूल्य मुक्त व्याख्या को अस्वीकृत करता है। यह राजनीतिक प्रशासन द्विविभाजन को भी अस्वीकार करता है। क्वेश्चन नंबर 117 में है कि मूने का कथन उच्च प्राधिकारी द्वारा विशिष्ट प्राधिकारी प्रदान करना किस संदर्भ में था? तो इसका सही जवाब होगा डी, प्रत्यायोजन। आपको बताते चलें कि मूने का जो ये कथन है उच्च प्राधिकारी द्वारा विशिष्ट प्राधिकारी प्रदान करना प्रत्यायोजन के संदर्भ में है। तो प्रत्यायोजन एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक उच्चाधिकारी अपने कुल कार्य को स्वयं के और अपने अधीनस्थों के मध्य वितरित करता है, जिससे कि क्रियात्मक एवं <coughs> प्रबंधकीय विशिष्टीकरण की समाप्ति की जा सके। अगला क्वेश्चन 118, निम्नलिखित में से कौन सा फ्रेड डब्ल्यू रिंग्स द्वारा प्रस्तुत किसी समाज की प्रकार्यात्मक आवश्यकताओं की सूची में नहीं था? तो सही जवाब आपका होगा बी, प्रशासनिक। क्वेश्चन नंबर 119, हर्बर्ट साइमन द्वारा दी गई निर्णय लेने की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा चरण नहीं है? तो सही जवाब आपका होगा बी, अनुमान अभिक्रिया। आपको बताते चलें कि हर्बर्ट साइमन ने निर्णय प्रक्रिया के तीन स्तर बतलाए। पहला बौद्धिक स्तर, दूसरा डिजाइन क्रिया और तीसरा चयन क्रिया। साइमन संगठन को निर्णय लेने वाली संरचना मानता है और उन्होंने लक्ष्य संगठन के स्थान पर प्रक्रिया संगठन पर अधिक बल दिया है। अगला और आज के हमारे अभ्यास सीरीज का आखिरी सवाल है क्वेश्चन नंबर 120, लीकर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा नेतृत्व का एक प्रकार नहीं है? तो सही जवाब आपका होगा सी, सहयोगी प्राधिकारिक। आपको बताते चलें कि लीकर्ट ने कहा था कि नेतृत्व के अलग-अलग प्रकार होते हैं, जिनमें से पहला होता है शोषण परक प्राधिकारिक, दूसरा होता है उपकारी प्राधिकारिक और तीसरा होता है सहभागी। तो ये था 70 वो महत्वपूर्ण सवाल जो आपके परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। यह अभ्यास सीरीज टीजीटी और पीजीटी दोनों ही परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस अभ्यास सीरीज को लगातार फॉलो करते रहें। आपकी परीक्षाओं में निश्चित रूप से इसका लाभ मिलेगा। अगले वीडियो में हमारी आपके फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।